गंटटने उपर हो चुका हैं इंजेक्शन लगवाये हुए मुझे इंजेक्शन लगवाये हुए…… मुझे लगबक पहली डोस रहेगी बहुत मुझकिल से मुझे 18 प्लस में जाके स्वाट मिला है और इंजेक्शन लगवाने के बाद मैं अपने आपको अबसर करूँ अगले 36 गंटे के लिए और इन सारी चीज़ों को मैं रिकॉर्ड करने वालों कि क्या चल रहा है तो इस वीडियो को आप प परतना भी बहुत जरूरी है इंजेक्शन लगवाने से पहले तो बहुत ज्यादा और इंजेक्शन लगवाने के बाद भी बहुत ज्यादा तो आईए इंडिया देखो विद विपिन शीवास्तव तो दोस्तों अब मैं पहुँच चुका हूं अपने डेस्टिनेशन पर तो थोड़ी दिर में मैं जाके इंजेक्शन लगवाने वाला हूं और फिर उसके बाद मैं इंजेक्शन लगेगा तो अगर उसकी वीडियो मैं बना पाया तो जरूर बनाऊंगा लेकिन हम फिर अप्जर्व करेंगे और मैं हर 2 तीन घंटे के बाद अपनी चोटी चोटी वीडियो बनाके एक पूरी एक कंपाइल करके एक वीडियो बनाने वाला हूं अखले 36 गंटे अपने आपको अफजर्व करूँगा और उसके बाद यह वीडियो मैं अफलोड करूँगा लोगों को अगर लगेगा कि उनको इंजेक्शन लगवाना चाहिए नहीं लगवान और जिन सिस्टर ने मुझे ये डोज दिया था उनका हाथ काफी अच्छा था मुझे दर्द का बिल्कुल एसास नहीं हुआ उन्होंने मुझे बताया कि यह बहुत जरूरी है कि डोज लगने के तीन दिन बात तक आप किसी भी तरगे का नशा जैसे सिग्रेट शराब गु इंतिजार करना पड़ा और उसके बाद मैं अपने घर को जा सकता था तो दोस्तों अभी मुझे लगबग एक घंडे से उपर हो चुका है इंजेक्शन लगवाए हुए और इंजेक्शन लगवाने के बाद मैं 20 किलोमेटर ड्राइब भी कर चुका हूं और मुझे किसी भी इंजेक्शन लगवाए है लगबग 4 गंटे हो चुके हैं एहतियात के तौर पर घर आने के बाद मैंने सारे के सारे कपड़े अच्छे से दोने के लिए डाले और मैं अच्छे से नाया नाने के बाद मैंने पानी वानी फूर्ट बहुत लिये क्योंकि जब मुझे इंजेक कर रहा हूं ना तो कोई हाथ में दर्दा किसी तरीकी का ना किसी तरीकी कोई थकान या भुखार या इस तरह से लग रहा है अब मैं एक बार रात को सोने से पहले और देखूंगा वह मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा दोस्तों इस वाट के सवादस बज रहे हैं और मुझे इंजेक्शन लगा है वह अच्छे घंटे हो चुके हैं और अभी भी मुझे ऐसा कुछ फील नहीं हो रहा है रही मुझे नॉर्मल तो मिलते हैं कल सुबा और देखते हैं रात कैसी निकलती है बुड मॉर्निंग दोस्तों अभी मुझे इंजे इंजेक्शन लगवा मुझे इंजेक्शन लगवाई हो अब 20 घंटे हो चुके हैं और अगर मैं बात करूँ तो मेरे रूटीन की सारे रूटीन सेम रहा मेरे को काना भूख अगर सब नॉर्मल लगी मैं नहाना दोना सब अच्छे से किया बाकी सारी चीज़े ठीक से हैं लेकिन क्यों थोड़ी स थकान तो जरूर फील हो रही है कि मन करता कि थोड़ी दिर के लिए लेट जाओ या सो जाओ एक यह चीज़ फील होने शुरू हुए है पिछले एक दो घंटे से अधरवाइस बाकी मुझे ऐसी कोई भी दिक्कत नहीं और हाथ में कोई किसी तरीके का कोई दर्द भी नहीं ह हैं दोस्तों मुझे 24 घंटे हो चुके इंजेक्शन लगवाए हुए और अगर मैं साइड इफेक्स किया इंजेक्शन लगवाने के बात कि अब तक बात करूं तो जैसा कि मैं आपको बताता आया हूं सिर्फ एक थोड़ी सी थकान जरूर मुझे मैसूस होने शुरू हुई जो पिछले 2-3 घंटे सा हो रहा है कि मुझे नीद आ रही है या मेरे को लग रहा है कि मैं जाद खड़ाना रहा हूं या बैठाना रहा हूं लेट जाओं यह फिरिंग जरूर हुई है और नीद नहीं आ रही है लेकिन तकान भी फील हो रही है तो यह एक डिफरेंस मुझे लगा है बाकी सब चीजे वैसी चल रही है से रेगुलर चलती जायती है चालिस घंटे दोस्तों मुझे अब वैक्सिनेशन करवाए वह लगबग चालिस घंटे हो चुकिया है तो मैं अपना वाक कर रहा हूं और सुबह मन ने अपना प्रानायम अगरा भी किया और किसी तर अलग लग लोगों की बाड़ी कैसे रेग करती है वह एक अलग चीज है आप लोगों को इस वीडियो के बाद काफी हेल्प मिलेगी मदद मिलेगी और आपके अंदर अगर किसी तरह की का डर है वैक्सिन लगवाने का तो वह डर निकल जाएगा और आप वैक्सिन के लिए अपने आपको रेजिस्टर करेंगे और लगवाएंगे भी और इंडिया के साथ साथ अपने आपको भी सेफ करेंगे अपना ध्यान रखिए देखते रहिए इंडिया देखो विद विपन शिवास्तव जय हिंद